बंदहु गुरु पद पदुम परागा, सुरच सुभाष सरस अनुरागा। मीन राशि के जो जातक हैं, जुलाई का महीना आपके लिए बहुत ही ज्यादा खास रहने वाला है। इसमें चार चार ग्रह परिवर्तन हो रहे हैं, साथ ही साथ शनि महाराज वक्री हो रहे हैं। शनि महाराज का वक्री होना, चार चार ग्रहों का परिवर्तन होना आपके लिए कितना ज्यादा परिवर्तन लेके आ रहे हैं, एक एक करके सारी चर्चा करूंगा। आपका शिक्षा कैसा रहेगा, आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आपका दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, आपका प्रेम प्रसंग कैसा रहेगा, राहु की दृष्टि किस भाव में पड़ रही है, राहु की जो पांचवी दृष्टि है, सातवीं दृष्टि है और नौवीं दृष्टि है, वो आपके कुंडली के किस भाव में पड़ रहा है, राहु क्या फल दे रहे हैं, शनि क्या फल दे रहे हैं, एक एक करके सारी चर्चा बारीकी से मैं इस वीडियो में करूंगा, तो लास्ट तक आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। जय श्री महाकाल। मैं Rahul Tiwari आप सभी का आपका अपने इस चैनल में हृदय से स्वागत करता हूं। दोस्त, जुलाई 2024 में कुंभ राशि के जो जातक हैं, आपके कुंडली में जो चार ग्रह परिवर्तन होने जा रहे हैं, सात जुलाई को शुक्र महाराज जी कर्क राशि में परिवर्तन करेंगे, तेरह जुलाई को मंगल महाराज जी वृषभ राशि पे परिवर्तन करेंगे, उन्नीस जुलाई को बुध महाराज जी सिंह राशि पे परिवर्तन करेंगे और सोलह जुलाई को सूर्य महाराज जी कर्क राशि में परिवर्तन करेंगे। तो ये चार चार ग्रह परिवर्तन करेंगे और शनि महाराज तीस जून से ही वक्री हो जा रहे हैं। तीस जून से शनि महाराज का वक्री होना और आपके जो स्वामी हैं वो है गुरु महाराज। अब हम बात करते हैं कि आपके कुंडली में नवमांश की क्या स्थिति है। कुंडली का जो लग्न है, लग्न में राहु महाराज जी विद्यमान हैं। राहु महाराज तन को देखेंगे, मान सम्मान प्रतिष्ठा वैभव संपदा के क्षेत्र में बैठ के लग्न पे अपना वर्चस्व स्थापित कर रहे हैं। साथ ही साथ कुंडली का जो दूसरा भाव है, जो आपके बचत का होता है, जो आपके वाणी का होता है, जो आपके कुटुंब का होता है, उस जगह पर मंगल महाराज जी विद्यमान हैं। कुंडली का जो तीसरा भाव है, वहां पे आपके जो स्वामी हैं गुरु महाराज, वो विद्यमान है। वहां से आपका साहस, पराक्रम, वैभव, शौर्यता, वीरता, ये जो सारी चीजें हैं, छोटे भाई बहन का प्रेम, ये देखा जाता है। कुंडली का जो चतुर्थ भाव है, वहां पे सूर्य महाराज और शुक्र महाराज जी बैठे हैं। चतुर्थ भाव से हम आपके ऐश्वर्य को देखते हैं, माता का सुख देखते हैं, भूमि, मकान, ये जो सारी चीजें हम देखते हैं। कुंडली का जो पंचम भाव है, जहां से हम आपका पुत्र योग देखते हैं, शिक्षा देखते हैं, प्रेम प्रसंग देखते हैं, उस जगह पर बुध महाराज जी विद्यमान है। कुंडली का जो सप्तम भाव है, वहां पर केतु महाराज जी विद्यमान है। यहां से हम आपके दाम्पत्य जीवन को देखते हैं, स्त्री पक्ष देखते हैं, साथ ही साथ हम आपके बिजनेस और व्यापार को देखते हैं।
कुंडली का जो द्वादश भाव है, जो आपके एक्सपेंस का है, जो आपके खर्चे का है, वहां पर शनि महाराज जी विद्यमान हैं। जहां से आपके कर देखे जाते हैं, टैक्स देखे जाते हैं, उस जगह पर शनि महाराज जी विद्यमान है। तो ये आपके कुंडली की नवमांश की स्थिति है। बात करें यदि आपके सर्वप्रथम स्वास्थ्य का, स्वास्थ्य के जो कारक देव हैं वो है आपके स्वामी गुरु महाराज। गुरु महाराज इस समय आपके कुंडली के तीसरे भाव में बैठे हैं, तृतीय भाव में। तृतीय भाव में गुरु महाराज बैठ के आपके स्वास्थ्य में मजबूती दे रहे हैं, स्वास्थ्य को मजबूत बना रहे हैं। साथ ही साथ लग्न में आपके राहु महाराज जी बैठे हैं, तन के क्षेत्र पे राहु महाराज जी बैठे हैं, तो आपको हेडेक वगैरह सता सकता है, मन में शंका हो जाएगी। जिस रोग के वजह से आप अभी तक जूझ रहे हो उससे आप बाहर निकल गए हो, लेकिन कहीं ना कहीं मन में यह शंका है कि कहीं वो रोग मुझे फिर से तो नहीं आ गया। इसकी वजह से आप अनावश्यक दवा का उपयोग कर सकते हो। यदि आपको पहले से कोई बीमारी है तो आप उसके टेंशन में मानो कि वो बीमारी खत्म हो गई है, चली गई है, है ही नहीं बीमारी अभी हो, लेकिन फिर भी आपके मन में ऐसा एहसास होगा कि वो रोग हमें फिर से तो नहीं हो गया। इस पे आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। जब तक डॉक्टर कोई सलाह न दे तब तक आप कोई भी अपने मन से दवा जुलाई के महीने में मत उपयोग कर लेना, नहीं तो आपको राहु परेशान कर सकते हैं स्वास्थ्य को लेके। बात करें यदि आपके शिक्षा का और प्रेम प्रसंग का, शिक्षा के और प्रेम प्रसंग के जो कारक देव हैं वो आपके पंचमेश हैं। पंचमेश वैसे चंद्र महाराज आपके हैं, लेकिन वो बार बार परिवर्तन होते रहते हैं, हर दूसरे दिन पे परिवर्तन होते हैं। तो यहां पर आपके कुंडली के पंचम भाव पे बुध महाराज जी विराजमान है, तो बुद्धि तो आपकी तेज होगी, पढ़ाई लिखाई में आपको बहुत ज्यादा समस्या नहीं आएगा, लेकिन पढ़ाई लिखाई को लेके आपका भाग्य आपका साथ नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि भाग्य के स्थान पे राहु महाराज की नौवीं दृष्टि पड़ रही है, साथ ही साथ कुंडली के पंचम भाव पे पांचवी दृष्टि राहु महाराज की पड़ रही है। तो शिक्षा के क्षेत्र पे और भाग्य के क्षेत्र पे दोनों जगह पे राहु की प्रबल दृष्टि पड़ रही है। तो यहां से आपका पंचम भाव पे शिक्षा के क्षेत्र में उतना ज्यादा आपका भाग्य साथ नहीं देगा। बात करें यदि आपके प्रेम प्रसंग का, तो प्रेम प्रसंग में आपके मन में शंका, जब तक आप अपने शंका का समाधान नहीं करोगे या फिर ऐसे कह लें कि आपके और आपके प्रेमी के बीच में, आपके पार्टनर के बीच में शंका के वजह से विग्रह हो सकता है, अलगाव हो सकता है। यहां पे आपको शंका नहीं करना है, क्योंकि राहु महाराज ये छाया ग्रह में आता है, तो कंफ्यूजन की वजह से वाद विवाद आपके और आपके पार्टनर के बीच में बढ़ सकता है। बात करें आपके दाम्पत्य जीवन का, दाम्पत्य जीवन के जो कारक देव हैं वो हैं शुक्र महाराज। शुक्र महाराज कुंडली के चतुर्थ भाव में बैठे हैं, साथ ही साथ केतु महाराज ये कुंडली के सप्तम भाव में बैठे हैं। तो मन में शंका तो होगी, लेकिन आपको इसी से बचना है। यदि आप चाहते हैं कि आपके और आपके पत्नी के बीच में या पति के बीच में, स्त्री है तो पुरुष के लिए, पुरुष है तो स्त्री के लिए, यदि आप दोनों के बीच में सामंजस्य बना रहे, बिजनेस व्यापार में शुक्र महाराज अच्छा कर रहे हैं, बस भ्रम की स्थिति से आपको बाहर निकलना पड़ेगा। यदि आप भ्रम की स्थिति से बाहर नहीं निकलेंगे तो बिजनेस में भी घाटा होगा और दाम्पत्य जीवन में भी घाटा होगा। ये सब के लिए बोल रहा हूं, ये किसी एक कुंडली पे बात नहीं कर रहा हूं। बात करें यदि आपके आ, कैरियर को लेके, तो कैरियर में शनि महाराज आपके कुंडली के द्वादश भाव में बैठे हैं, भाग्य के ऊपर आपके राहु का असर पड़ रहा है, तो नौकरी को लेके आपको बहुत ज्यादा समस्या तो नहीं आ रही है, क्योंकि दसवें भाव पे किसी भी पाप ग्रह का प्रभाव नहीं पड़ रहा है। लेकिन शनि महाराज द्वादश भाव में बैठे हैं तो एक्सपेंस आपका बढ़ेगा, खर्चे बढ़ेंगे, लाभ का प्रमाण थोड़ा घटेगा, खर्चे ज्यादा होंगे, बचत की अपेक्षा खर्चा अधिक होने जा रहा है आपका जुलाई महीने में। उपाय क्या करें? उपाय में आपको गुरु महाराज को शांत करना है और राहु केतु को शांत करना है। गुरु महाराज को शांत करने के लिए आपको ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए, इससे आपके जो गुरु हैं मजबूत हो जाएंगे। साथ ही साथ शिव जी पर यदि आप पीला चंदन चढ़ाते हैं, पीला फूल चढ़ाते हैं, तो भी आपके कुंडली के जो गुरु हैं वो मजबूत हो जाएंगे। साथ ही साथ आप गुरुवार के दिन पीला वस्त्र धारण कर सकते हैं, पीला चंदन लगा सकते हैं, इससे भी आपके कुंडली के जो गुरु हैं वो मजबूत हो जाएंगे। साथ ही साथ आपको राहु केतु को शांत करने के लिए शंकर भगवान के ऊपर गुरुवार के दिन ही काला तिल जरूर चढ़ाइएगा। काला तिल चढ़ाने से जो आपके मन में शंका है, संदेह है, भ्रम है, इससे आप अपने आप को बचा सकोगे। साथ ही साथ यदि आपकी और भी कोई समस्या है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो, और यदि ये हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय श्री महाकाल। मैं Rahul Tiwari आप सभी का फिर से एक बार स्वागत कर रहा हूं अपने इस पेज पे। हमें ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आपका कोई मेंबरशिप प्लान लेने का विचार है तो आप हमारा मेंबरशिप में ज्वाइन कर सकते हैं। और ये आशा करता हूं कि आप जहां पे हैं सुखी हैं, समृद्धि से भरे रहें, महाकाल की कृपा आप पे बनी रहे।